हरी साग सब्जी और फल उत्पादक किसानों के समक्ष अक्सर भंडारण की समस्या उत्पन्न हो जाती है। कोल्ड स्टोरेज के अभाव में कई बार किसानों को अपनी उपज को सड़कों पर यूं ही फेंक देना पड़ता है। किसानों की समस्या को देखते हुए किसान कूलिंग चैम्बर का इजाद किया गया है, जो काफी कम खर्चीला होने के साथ साथ छोटों किसानों के लिए काफी फायदेमंद भी है। देखते हैं ये रिपोर्ट। रांची के सब्जी और फल उत्पादक किसानों के लिए एक बड़ी और अच्छी खबर कूलिंग चेंबर के रूप में सामने आई है। जे एस एल पी एस के जायका प्रोजेक्ट के तहत महिला स्वयं सहायता समूहों को कूलिंग चेंबर की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है।
ये जो देख रहे होंगे ये है हमारा कूलिंग चेंबर। तो हम लोग यहाँ पर जब से काम कर रहे हैं तो यहाँ पर किसानों के संबंधित लाइवलीहुड संबंधित काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे किसान खेती बाड़ी भी करते थे और सब्जी वगैरह भी उगाते हैं और बाज़ार में बेचते भी हैं, लेकिन हम लोग इसको ठंडा कैसे रखेंगे? ये कूलिंग चेंबर मतलब एक फ्रिज में जिस तरह से हम लोग सब्जी रखते हैं, ठंडा रखते हैं, उसी तरह से ये सब्जी रखने के लिए कूलिंग चेंबर है, जो इसमें पाँच हज़ार टन रखने की क्षमता है। और ये हमारा जे एस एल पी एस के माध्यम से कूलिंग चेंबर जायका के माध्यम से दिया गया है।
कूलिंग चैम्बर की संचालिका और उत्पादक समूह से जुड़ी रेणु देवी बताती हैं कि महिला किसानों के लिए यह किसी वरदान से कम नहीं है। एक कूलिंग चैम्बर से आसपास के तीन गांवों के सैकड़ों किसानों को सीधे तौर पर फायदा मिल रहा है।
इसमें हम लोग का इक्कीस पी जी है। इक्कीस पी जी में जितनी भी प्रत्येक पी जी से हम लोग का यहाँ सब्जी कलेक्शन होती है, जिससे जो दीदी लोग ज़्यादा ये कर रही है, ऋण लेके हम लोग का वी ओ से पैसा निकासी करके खेती बाड़ी अपना कर रही है, तो उसके द्वारा सब्जी बर्बाद ना हो उसके लिए हम लोग का यहाँ ये कूलर चेम्बर बनाया गया है।
रांची जिले की ओरम माझी में कूलिंग चैम्बर की शुरुआत होने से छोटे और मझले दर्जे के महिला किसानों को अपनी उपज सुरक्षित करने का मौका मिल गया है। सविता देवी बताती हैं कि बड़े बड़े कोल्ड स्टोरेज क्विंटल के हिसाब से सब्जी रखते हैं, जबकि कूलिंग चैम्बर में पाँच किलोग्राम तक की सब्जी भी आसानी से रखी जा सकती है।
कूलिंग चेंबर बैठने से देखिए बहुत अच्छा फ़ायदा है, क्योंकि बड़े बड़े स्टोर देखिए बैठा हुआ है तो उससे हमारे किसानों को महंगा पड़ता है। और यहाँ जो हम लोग को बैठा है छो, छोटा वाला कोल्ड स्टोर तो थोड़ा कम भी रेट पड़ता है। और यहाँ बहुत अच्छा सुविधा हो गया है कि हम लोग दो चार के जी ही रख सकते हैं, तो इससे हम लोग को किसानों को लाभ मिलता है।
फल और सब्जी उत्पादन के क्षेत्र में रांची जिले के किसान अग्रणीय स्थान रखते हैं। यही वजह है कि यहाँ की उपज दुबई और सिंगापुर समेत कई अन्य दूसरे शहरों में भी भेजी जाती है। निश्चित रूप से कूलिंग चैम्बर किसानों के लिए भंडारण की दिशा में अब और अधिक और फायदेमंद साबित होगा। Navbharat Times ऑनलाइन के लिए रांची से करमवीर की रिपोर्ट।